Pitru Paksha 2024 पितृ पक्ष के दौरान इन बातों का रखें विशेष ध्यान, पूर्वजों का मिलेगा आशीर्वाद। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास। पक्ष 2024 पितृ पक्ष के दौरान इन बातों का रखें विशेष ध्यान, पूर्वजों का मिलेगा आशीर्वाद। पितृ पक्ष का हिंदुओं के बीच बहुत महत्व है। ये 16 दिनों तक मनाया जाता है और लोग इस दौरान अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। इन दिनों पितृपक्ष पूजा, तर्पण, पिंडदान करना बहुत पुण्यदायी माना जाता है। ऐसा करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है, साथ ही जीवन में खुशहाली आती है। पक्ष का हिंदुओं के बीच बहुत महत्व है। इस दौरान लोग अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। इस बार पितृपक्ष 17 सितंबर से शुरू हो रहे हैं। पक्ष का हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व है। ये समय पितरों को समर्पित है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दौरान लोग अपने पूर्वजों की पूजा और उनका तर्पण करते हैं। इस अवधि को श्राद्ध पक्ष के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार पितृपक्ष 17 सितंबर 2024 से शुरू हो रहे हैं। तो आइए इस दिन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातों को जानते हैं। इन बातों का रखें विशेष ध्यान। इस दौरान ब्राह्मणों को भोजन और वस्त्र दान करना चाहिए। इन दिनों कपड़े और जूते खरीदना वर्जित है। जिन लोगों की कुंडली में पितृदोष है उन्हें इस दौरान गया जी, उज्जैन और अन्य स्थानों पर पिंडदान करना चाहिए। पितृ तर्पण के लिए जानकार पुरोहित को बुलाना चाहिए। इस समय गाय, कौवे, कुत्ते और चींटियों को खाना खिलाना बहुत शुभ माना जाता है। ये अवधि विवाह, सगाई और रोका समारोह के लिए अशुभ मानी जाती है। इस दौरान तामसिक गतिविधियों में नहीं होना चाहिए। इन दिनों प्याज, लहसुन, अंडा और मांस खाने से बचना चाहिए। ये समय धार्मिक कार्यों के लिए विशेष माना जाता है। इस दौरान सोना, चांदी खरीदना अशुभ माना जाता है। इन दिनों ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इस दौरान बाल कटवाने, नाखून काटने और शेविंग करने से भी बचना चाहिए। किसी के साथ गलत व्यवहार न करें, बड़ों का सम्मान करें। पितृदेव मंत्र। ओम त्र्यंबके यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बंधना मृत्युर्मोक्षे अमामृता। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये पितृपक्ष वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.